तो भाई लोग dc यूनिवर्स जो कि बार बार हमारा बेहद ही गंदा काट रहा था तो हम फाइनली कह सकते हैं कि हाँ अब सब कुछ ठीक होने वाला है। dc का नया करता धरता यानी जेम्स गन साहब ने फाइनली dc में आने वाले अपने प्रोजेक्ट्स का मानो एक ट्रेलर दिखा दिया है। नहीं तो ऐसा लग रहा था कि हमें सिर्फ dc के वादे देखकर ही मरना पड़ेगा, लेकिन dc ने हमें जवाब देते हुए कहा कि
अभी हम जिंदा हैं।
जेम्स गन साहब ने अनाउंस करते हुए बताया है कि वह अपने पहले 10 साल के प्रोजेक्ट को चैप्टर वाइज रिवाइज करने वाले हैं और उन्होंने अपने पहले चैप्टर का नाम दिया है गॉड्स एंड मॉन्स्टर, और इसी का एक छोटा सा हिस्सा उन्होंने अपनी अनाउंसमेंट में बताया है, यानी पूरे चैप्टर का भी आना बाकी है। और जैसे कि फर्स्ट चैप्टर का नाम गॉड एंड मॉन्स्टर है, तो dc हमें फर्स्ट चैप्टर में मॉन्स्टर और गॉड को सेटअप करते हुए नजर आ सकता है। जेम्स गन साहब ने dc यूनिवर्स के बारे में कहा है कि यह लोगों को काफ़ी कंफ्यूज करता है और लोगों को यह समझ नहीं आता कि कौन सा प्रोजेक्ट कहाँ से और कैसे कनेक्टेड है, जिसका आंसर देते हुए उन्होंने कहा है कि अब dc के दो तरह के प्रोजेक्ट होने वाले हैं। पहला प्रोजेक्ट होगा कनेक्टेड यूनिवर्स, जहां की हमें दिखाई जाने वाली मूवी सीरीज, एनिमेटेड सीरीज, यहां तक कि गेम, सब कुछ एक दूसरे से कनेक्टेड होगा। और इसी की खास बात यह होगी एक ही कैरेक्टर हमें सब जगह देखने को मिलेगा, वही मूवीज़ में भी और एनिमेटेड सीरीज में वॉइस डब करते हुए भी वही दिखाई देगा। और यह होगा हमारा कनेक्टेड यूनिवर्स। और दूसरा प्रोजेक्ट जिसमें हमें dc के अलग प्रोजेक्ट देखने को मिलेंगे और ये सभी प्रोजेक्ट कहलाएंगे एल्स वर्ल्ड के प्रोजेक्ट। साथ ही जेम्स गन साहब ने मेंशन करते हुए कहा है कि एनिमेटेड कैरेक्टर फ्यूचर में हमें लाइव एक्शन मूवीज़ में देखने को मिल सकते हैं और लाइव एक्शन मूवीज़ का कोई भी कैरेक्टर हमें किसी भी एनिमेटेड सीरीज में देखने को मिल सकता है। आगे उन्होंने इस साल होने वाली मूवीज़ के बारे में बताया है कि शज़ैम 2 आने वाली फ्लैश मूवी से कनेक्टेड होगी और फ्लैश मूवी इस पूरे यूनिवर्स को रिबूट कर देगी। जी हाँ, यहाँ से पूरा dc यूनिवर्स रिसेट हो जाएगा। इसके बाद हमें ब्लू बीटल और एक्वामैन 2 देखने को मिलने वाली है और ये दोनों मूवीज़ dc के नए यूनिवर्स से भी कनेक्टेड होगी। अब बात करते हैं उन प्रोजेक्ट के बारे में जिन्हें जेम्स गन साहब ने अनाउंस किया है। और जेम्स गन साहब ने शुरुआत की है एक एनिमेटेड प्रोजेक्ट के साथ जिसका नाम होने वाला है क्रीचर कमांडो। ये एक एनिमेटेड शो होने वाला है और इसे स्वयं जेम्स गन साहब ने लिखा है। और क्रीचर कमांडो की बात करें तो इनकी तुलना आप नॉर्मल कमांडो से भी कर सकते हो, लेकिन ये इंसान नहीं होते हैं, बल्कि इनमें हमें वेयरवुल्फ, वैम्पायर और ऐसे उटपटांग नमूने देखने को मिलते हैं। इस शो में हमें रिक फ्लिक के फादर देखने को मिलने वाले हैं जो कि इस नमूनों की टोली को लीड करेंगे। और इस शो के टोटल सात एपिसोड होने वाले हैं और यह शो डायरेक्टली कनेक्टेड होने वाला है वॉलर के शो के साथ। और सेकंड शो होने वाला है हमारे वॉलर का शो, जिसमें हमें वायोला डेविस की वापसी होती हुई नजर आएंगी, जो कि हमें अमांडा वॉलर के रोल में नजर आएंगी और जिन्हें आपने dc के कई सारे प्रोजेक्ट में देखा होगा। आगे जेम्स गन ने बताया है कि वे पीस मेकर की टीम के साथ काम करना चाहते हैं, यानी पीस मेकर भी हमें आगे देखने को मिल सकती है। और आगे बारी आती है हमारे सुपरमैन की, जिस पर dc फाइनली मूवी बनाने जा रहा है और जो कि हमें 2025 में देखने को मिलेगी, जिसका नाम होगा सुपरमैन लेगेसी। और इसके बारे में हमें ज़्यादा कुछ रिवील नहीं किया गया है और इसमें हमें एक नए सुपर हीरो देखने को मिलेगा। इसके बाद बारी आती है लैंटर्न्स की, और ये एक लाइव एक्शन टीवी सीरीज होने वाली है जिसमें हमें लैंटर्स के बारे में जानने को मिलेगा। इसमें हमें हेल जॉर्डन और जॉन स्टीवन के बारे में बताया जाएगा और यह कहानी इन दोनों के आसपास घूमेगी। इसके बाद हमें दी अथॉरिटी फ़िल्म देखने को मिलेगी और इसमें हमें एक सुपर हीरो की टीम देखने को मिलेगी। और यह टीम के मेंबर्स को बस अपने काम से मतलब होता है, इसके लिए उन्हें कुछ भी करना पड़े उन्हें फ़र्क बिल्कुल नहीं पड़ता। और साथ ही हमें इसमें ढेर सारा क्रॉसओवर भी देखने को मिलेगा। इसके बाद हमें एक और सीरीज़ देखने को मिलने वाली है और वो है पैरासाइट लॉस्ट। और इसे जेम्स गन साहब ने गेम ऑफ थ्रोन की तरह बताया है, जहां हमें वंडर वुमन के घर की कहानी देखने को मिलेगी, जहां हमें पता चलेगा कि आखिर वहां सब लेडीज ही क्यों रहती है। आगे इसके बाद बारी आती है बैटमैन की, जहां हमें बैटमैन की एक सोलो मूवी देखने को मिलेगी और यह मूवी बैटमैन की पूरी फैमिली को और भी अच्छे तरीके से एक्सप्लोर करेगी। आगे हमें बूस्टर गोल्ड देखने को मिलेगा, जो कि कैंग की तरह एक टाइम ट्रैवलर होता है और यह बंदा टाइम में पीछे आता है और काफ़ी सारे पैसे कमाता है और बाद में सुपर हीरो बनने की सोचता है। और इसके हमें एक लाइव एक्शन सीरीज़ देखने को मिलेगी और इसमें टाइम ट्रेवल वाला कॉन्सेप्ट है तो भाई एक्साइटमेंट तो बनती है। इसके बाद हमें सुपर गर्ल के ऊपर भी एक मूवी देखने को मिलेगी, जिसका नाम होगा super girl woman of tomorrow. यह एक मूवी होने वाली है जिसमें हम कहानी जानेंगे सुपर गर्ल की, जहां सुपरमैन को रॉकेट के सहारे अर्थ में भेज दिया जाता है, लेकिन सुपर गर्ल वहीं होती है और वह अपने आंखों के सामने ही सभी को तबाह होते देखती है और यही बात उसे सुपरमैन से अलग करती है। आप सुपरमैन को एक नरम दिल का आदमी मान सकते हो, लेकिन सुपर गर्ल वैसी नहीं है, बल्कि ये एकदम ब्रूटल टाइप की है, मतलब दे दनादन वाली। और उसके बाद सबसे लास्ट में अनाउंस की गई स्वैम्प थिंग मूवी, जिसमें स्वैम्प थिंग की डार्क कहानी देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, ये थी जेम्स गन द्वारा की गई अनाउंसमेंट, जिसमें हमें टोटल 10 प्रोजेक्ट देखने को मिले। बाकी आप इनमें से सबसे ज़्यादा किसके लिए एक्साइटेड हो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.